Hey guys, how are you all? Hope are doing well. I am Tanuja Rukwal and welcome back to my channel Women's Natural Health Care. So guys, देखिए, ओवेलेशन के बाद, अगर बच्चा successfully uterine lining में implant हो गया है, तो उसके बाद से महलाओं की बॉडी में एक नया हॉर्मून, जिसे हम pregnancy hormone भी क्या देई, जिसका नहीं में SCG. सबसे पहले महलाओं की सब्सक्राइब हो जाता है तो सबसे पहले महलाओं की यूरीन में चेंजिस दिखना शुरू हो जाते हैं और ये चेंजिस की इंटेंसिटी आप देखेंगे धीरे धीरे बढ़ रही है जिसकी वज़े से आप तलिए ये जानना थोड़ा आसान हो जाता है कि इस महने आपको प्रेगनेशिक अजीव हुई है ये नहीं हुई है त शिकायत होने लगती है या बार-बार यूरीन करने का मन करता है यूरीन पास करने की आर्ज होती है जब यूरीन जाती है तो हलकी सी यूरीन आती है सब खुलके यूरीन नहीं आती है और कई बार आती भी है तो इस तरीके की फेलिंग आपको हो सकती है जब आप प्रेगने पीडनी का काम बढ़ जाता है वह को वेस्ट को वेस्ट को फिल्टर आउट करती है जब ब्लाइशन् जहादा थेजी से हो रहा है तो जलदी जल्दी वेस्ट भी फिल्टर हाउट होता है जिसकी वज़े इसमें महलाओं को बार बार यूरीन पास करने की शिकायात हो जाती है इसके सांट जब बच्चा uterun lining में implant होता है तो uterus हल्का सा expand होता है uterus expand होने के वज़े से भी urine pass करने की urge होती है और साथ ही जैसे जैसे pregnancy grow होती है तो uterus और जादा expand होता है uterus बढ़ता जाता है क्योंकि बच्चा उसी में grow हो रहा होता है तो उसका जो सारा pressure है वो urinary bladder में पढ़ता है और urinary bladder में अगर बार-बार pressure पढ़ेगा तो आपको बार-बार urine pass करने जाना पढ़ता है खुल के भी urine ने आती थोड़ी-थोड़ी सी urine pass करने जाना पढ़ता है और throughout pregnancy ये लक्षन आपको दिखाई दे सकते हो इसके साथ आपको यूरीन के कलर में भी चेंज दिखाई देखा देखा देखें नॉर्मली जो यूरीन निकलती है या तो येलो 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 निकल रही है जो यूरीन का कलर है वो डाक तो होई रहा है साथ में गा इस टाइम पर फीमेल की बॉड़ी को जो नॉर्मल वाटर की कुट्रिडी होती है उससे जादा बॉड़ी को रिक्वाइर्मेंट होती है कई बार महिलाओं के बॉड़ी में डिहाइडरेशन की वज़े से भी यूरीन गाड़ी निकलना शुरू हो जाती है और इसके सांसाथ देखें, आपको यूरीन में से छुरू हो गया है जब अब ऱायम तक टाइम वी यूरीन पास नहीं करते बहुत करते नॉरीन यूरीन दरवाइस नहीं आती है बॉड़ी प्रेगनेट विमेन को और ऑल ली टाइम को अमेशहाएल यूरीन में से touching, दीला आ ऐसीजा आ शु धादा ध dalla शुरू हो सु ड्साथה आप दोट कर सकते हैं, यॉरीन में आपको हल्के हल्के से जैतार दिखाई दे रहे चोटफ़ साथे भबल दिखाई देना शुरू हो जाते हैं, तो इसके पीछ़े का पहला कारण ग verb दिया हा Saak जिस आपको period miss होने से पहले हलके हलके से नजर आ रहे हैं और जिसकी intensity दीरे-दीरे आप देख रहे हैं, बढ़ती जा रहे है period कतब होने के बाद, तो ये 101% confirm कर देता है कि आपका implantation सवल हो चुका है, यानि आप pregnancy conceive कर चुके हैं, तो इसी आपको लोगने लिए, एक रहे हैं, जा एक रहे हैं, आपको रहे हैं, पिए झाल है, तिल दैना बाए,।